नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम Bablu Verma, Paper Hacker में आपका स्वागत है। स्टार्ट कर रहे हैं अपना BA second semester. ये कौन सा रहेगा? अपना BA second semester. और हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं आप कहोगे? हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं history, ठीक है, history. और ये अपना रहने वाला है यूनिट नंबर सेकंड स्टार्ट हो चुका है। कौन सा? यूनिट नंबर सेकंड स्टार्ट हो चुका है। इससे पहले हमने यूनिट नंबर वन जो था वो कंप्लीट कर लिया, ठीक है। यूनिट नंबर वन में जितने भी क्वेश्चन थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण थे, वो हमने सारे कवर कर लिए। अब हम पहुंच चुके हैं यूनिट नंबर टू पर। तो आज हम यूनिट नंबर पूरी टू खत्म करेंगे, ठीक है, एक एक क्वेश्चन के साथ में। तो आज हम देखने वाले हैं, पहला क्वेश्चन है मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यों का आलोचनात्मक वर्णन कीजिएगा। सेकंड सेमेस्टर में देखो हम क्या पढ़ रहे हैं इस समय, इस समय पढ़ रहे हैं दिल्ली सल्तनत। क्या पढ़ रहे हैं हम? हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं दिल्ली सल्तनत, ठीक है भाई। दिल्ली सल्तनत यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत हमारा देखने को मिलेगा बारह सौ छह से लेकर जो पानीपत का होता है पंद्रह छब्बीस वाला, ठीक है। तो ये इसका दिल्ली सल्तनत का कार्यकाल था। दिल्ली सल्तनत में सबसे पहले कौन आते हैं? गुलाम। गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? आप कहोगे ऐबक था। अंतिम शासक कौन था? कैकुबाद था। उसके बाद कौन आया था? खिलजी वंश आया था, ठीक है। खिलजी वंश को हमने पढ़ा। खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? गयासुद्दीन, <clears throat> sorry जलालुद्दीन खिलजी था। कौन था? जलालुद्दीन खिलजी। अंतिम शासक कौन था? सुसरो शाह, जिसे हम खुसरो शाह भी कहते हैं, ठीक है। अब कहाँ बढ़ चुके हैं हम? आ चुके हैं, गुलाम पढ़ लिया, खिलजी पढ़ लिया, अब हम तुगलक वंश पढ़ेंगे। और तुगलक वंश का प्रथम शासक हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक। तो अब हम करते हैं इसके लिए स्टार्ट। तो मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यों की आलोचनात्मक वर्णन कीजिएगा, अथवा मोहम्मद बिन तुगलक और उसकी नीतियों पर एक निबंध लिखिएगा, अथवा क्वेश्चन मोहम्मद बिन तुगलक की आंतरिक सुधार योजनाओं का विश्लेषण कीजिए और उनकी असफलता के कारणों का आपको वर्णन करना है। अथवा क्वेश्चन ये भी मिल सकता है कि मोहम्मद बिन तुगलक के विभिन्न प्रयासों का प्रयोग जो प्रयोग किए थे तुगलक ने, उसके बारे में। अथवा क्वेश्चन ये भी मिल सकता है मोहम्मद तुगलक एक व्यावहारिक आदर्शवादी था, इस कथन के संदर्भ में उसकी विभिन्न योजनाओं का संक्षिप्त मूल्यांकन कीजिएगा, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं मोहम्मद बिन तुगलक की, ठीक है। अब बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं सेशन के लिए उत्तर की बात करते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में दिल्ली का सुल्तान बना। मोहम्मद बिन तुगलक कब बैठा? तेरह सौ पच्चीस में। उसका वास्तविक नाम जो था वो उलूग खां अथवा जूना खां हुआ करता था। क्वेश्चन बहुत बार बना है कि ये बताएगा कि किसका वास्तविक नाम उलूग खां अथवा जूना खां था, तो ध्यान रखना है मोहम्मद बिन तुगलक का ही नाम उलूग खां अथवा जूना खां था। वह शासन संबंधी नवीन योजनाएं बनाने में निपुण था, क्योंकि आपको पता है खिलजी वंश में पैसा बहुत था, उसके बाद तुगलक वंश जैसे ही बैठता है तो वह नई नई योजना बनाने के प्रयास करता रहता है, किंतु उस योजनाओं को व्यावहारिक रूप से प्रदान करने की क्षमता उस में अभाव था। मतलब उसके पास वह क्षमता नहीं थी। योजनाएं तो बनाता था मगर उसको लागू करने के लिए पूर्ण रूप से उसके अंदर अभाव रहता था, कमियां रहती थी, ठीक है। बात करते हैं, उसने अपने पिता के उत्तराधिकार में विशाल साम्राज्य किया था। उसके पिता कौन थे? विशाल साम्राज्य था उस समय, किंतु उनकी असफल योजनाओं के कारण वह विशाल सामग्री शीघ्र ही विखंडित हो गई। इसी प्रकार मोहम्मद बिन तुगलक के राज्यारोहण के समय सरकारी खजाना धन से पूर्ण था। उस समय तो भरा हुआ था, था जब मोहम्मद बिन तुगलक गद्दी पर बैठा था, फिर भी उसे गंभीर आर्थिक संकट का सामना करना पड़ा। उसके मस्तिष्क में नित्य नवीन योजनाएं जन्म लेती थी। योजनाएं तो अच्छी लेता था क्योंकि अपने राज्य को समृद्धि के लिए, अपने राज्य का विस्तार करने के लिए, अपने राज्य को शक्तिशाली बनाने के लिए सारी योजनाएं थीं, मगर जो वहाँ की जनता थी उसने उसके गलत फायदे उठाए, ठीक है। बात करते हैं मोहम्मद तुगलक की आंतरिक सुधार योजनाओं और उनकी असफलता के कारण। अब कौन-कौन सी योजनाएं थीं और कौन-कौन सी असफलता के कारण थे। मोहम्मद तुगलक की मुख्य प्रमुख योजनाएं निम्नलिखित थीं। पहला था राज्य व्यवस्था में सुधार। वह अपने राज्य व्यवस्था में सुधार भी करना चाहता था। अब देखो, राजस्व व्यवस्था में सुधार करने के लिए मोहम्मद तुगलक ने एक बड़ी योजना बनाई। इसमें अपने साम्राज्य के विभिन्न सूबों के सूबेदारों पर सूबेदारों को यह आदेश दिया कि वे अपने सूबों में आय व्यय का हिसाब सुल्तान के पास भेजें। इस <coughs> इस हिसाब को रखने के लिए उसने एक रजिस्टर तैयार किया। वह चाहता था कि पूरे साम्राज्य में समान राजस्व व्यवस्था लागू की जाए, किंतु व्यावहारिकता के अभाव के कारण योजना सफल नहीं हो चुकी, क्योंकि जो वहाँ के जो सैन जो जिनको तैनात किया गया था, ठीक है, जो अधिकारी जो सूबेदार बनाए गए थे वो खुद क्या निकले, भ्रष्टाचार निकले और जनता से वसूली कुछ ज़्यादा ही करने लगे। इस प्रकार से क्या हुआ, वो भी एक असफल योजना रही। उसके बाद दुआब क्षेत्र में कर की वृद्धि। अनेक इतिहासकारों का मत है कि मोहम्मद तुगलक ने राज्य की आय बढ़ाने के उद्देश्य के दुआब क्षेत्र में किसानों पर कर की मात्रा में वृद्धि कर दी थी। दुआब कौन सा होता है? गंगा यमुना का मैदान। बात करें बदायूनी तथा शर बुलजले हैक के अनुसार, बदायूनी और सर बुलजले हैक के अनुसार दुआब की विद्रोही जनता पर नियंत्रण स्थापित करने और उसे दंडित करने के उद्देश्य से कर लगाया गया था। ये बात थी इनकी कि जो दुआब में रहते थे वो विद्रोही थे, इसलिए उन पर ज़्यादा कर लगाया गया था, ठीक है। बात करेंगे हाजी उदवीर के अनुसार कर सुल्तान के रकबे राजकोष को भरने के लिए लगाया गया था, इन्होंने ये कहा। फलस्वरूप किसानों ने खेती का कार्य छोड़कर चोरी, डकैती, लूट मार करना प्रारंभ कर दिया, क्योंकि भाई जब खाने के लिए जितना होगा वो सारा के सारा राजा छीन लेगा तो क्या करेंगे, जनता तो डकैती डालेगी। तो उस प्रकार से कर वसूल करने वाले अधिकारियों ने कठोर दमन नीति का प्रयोग किया, जिसके कारण स्थान स्थान पर विद्रोह हो गए। मोहम्मद तुगलक ने इन विद्रोहों को क्रूरता से कुचल दिया।
इस प्रकार कर वृद्धि में कर वृद्धि की योजना पूर्णतया सफल रही। यद्यपि बाद में सुल्तान ने किसानों का, किसानों को राहत पहुंचाने के लिए कुछ कदम उठाए, किंतु तब तक बहुत देर हो चुकी थी। जनता में असंतोष अत्यधिक बढ़ चुका था। ये हो गई, ठीक है, कर राजस्व व्यवस्था की बातें। अब हम बात करते हैं कृषि की उन्नति की योजनाएं। मोहम्मद तुगलक ने कृषि की उन्नति के लिए अमीर ए कोही नाम कृषि मंत्री का पद सृजित किया। अब बहुत बार क्वेश्चन बना गया, बताया गया है कि अमीर ए कोही नामक कृषि, अमीर ए कोही क्या है? एक तो क्वेश्चन ये बनेगा, अमीर ए कोही है क्या? तो आप कहोगे ये कृषि से संबंधित एक पद है। अब ये किसने बनाया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक ने। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक निश्चित क्षेत्र का चयन किया जाता था जिस पर सरकारी कर्मचारियों को देखरेख में कृषि कार्य किया जाता था। यह एक प्रकार से राजस्व कृषि फॉर्म की भांति था, किंतु कर्मचारियों के भ्रष्टाचार और किसानों की उदासीनता के कारण सुल्तान की यह योजना भी असफल रही। जो वहां के कर्मचारी थे उन्होंने भी इसमें भ्रष्टाचार किया। बात करते हैं राजधानी परिवर्तन। अब ये सबसे बड़ा कदम था राजधानी परिवर्तन मोहम्मद बिन तुगलक का। मोहम्मद तुगलक 1326-27 ईस्वी में राजधानी परिवर्तन की योजना बनाई। वह विभिन्न कारणों से दिल्ली के स्थान पर दक्षिण में स्थित देवगिरी, जिसे दौलताबाद के नाम से भी आता है, पूछ लेता है कि देवगिरी को अन्य किस नाम से जानते हैं, तो आपको ध्यान रखना है दौलताबाद से, ठीक है। किससे? दौलताबाद के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो आपको कि वह विभिन्न कारणों से दिल्ली के स्थान पर दक्षिण में स्थित देवगिरी को अपने राज्य की राजधानी बनाना चाहता था। इसमें से मुख्य कारण निम्नलिखित थे। पहला, देवगिरी साम्राज्य के केंद्र में स्थित था, मतलब वह एक प्रकार से केंद्र में, मतलब व्रत है, व्रत का केंद्र होता है, इसी प्रकार से साम्राज्य के केंद्र में बीचों बीच में पड़ता था। फिर सुल्तान दक्षिण भारत के शासन पर उत्तरी भारत की अपेक्षा अधिक ध्यान देना चाहता था, क्योंकि दक्षिणी भारत जो था, दुआब दक्षिण भारत का क्षेत्र था, वो कैसा था? वो बहुत ही शक्तिशाली और एक प्रकार से परिपूर्ण था, ठीक है। अगले बढ़ते हैं। <clears throat> करना चाहता था, अतः उसकी धारणा थी कि देवगिरी के, देवगिरी में मुगलों आक्रमण का सामना आसानी से किया जा सकता था, ठीक है। एक बात तो ये थी। अगले पॉइंट की बात करेंगे। वह दक्षिण भारत में मुस्लिम संस्कृति की स्थापना तथा प्रसार करना चाहता था। उपयुक्त उद्देश्यों को पूरा करने के लिए सुल्तान ने देवगिरी अथवा दौलताबाद को अपने साम्राज्य की राजधानी बनाने का निर्णय लिया। उसने दिल्ली की जनता को दौलताबाद जाने का आदेश दिया। दिल्ली को उजाड़ दिया गया। यहाँ से क्या हुई, दिल्ली से जनता दौलताबाद की ओर क्या करने लगी, प्रस्थान करने लगी, ठीक है। <clears throat> यद्यपि सुल्तान ने दिल्ली से दौलताबाद तक के 700 मील लंबे मार्ग में जनता की सुविधाओं के लिए अनेक प्रबंधन किए, किंतु चालीसा, चालीस दिन की लंबी यात्रा जनता के लिए अत्यधिक कष्टदायक सिद्ध हुई। 1335 ईस्वी में सुल्तान ने पागल है वो का बात जो है अगले बढ़ते हैं तो बात करते हैं 1335 ईस्वी में सुल्तान ने जनता को उसकी इच्छा अनुसार दिल्ली वापस जाने की अनुमति प्रदान कर दी। इतिहासकार बर्नी ने लिखा है, दौलताबाद जाने वाले लोगों में बहुत कम ही लोग दिल्ली वापस लौट सके। ठीक है, तो ये एक प्रकार से आता है क्योंकि जब बंदा प्रस्थान करेगा, अपनी सब कुछ धन संपत्ति लेके गया था दौलताबाद, तो बहुत कम ही लोग दिल्ली वापस आ पाए, क्योंकि बाद में ये भी योजना क्या रही थी, विफल हो गई थी। इस प्रकार यह योजना सुल्तान की मूर्खता का प्रतीक सिद्ध हुई। अगले बढ़ते हैं, सांकेतिक मुद्रा जो तांबे के सिक्के चलाए गए थे, इसका प्रचलन भी किया था मोहम्मद बिन तुगलक के अनुसार। तो मोहम्मद बिन तुगलक नवीन योजनाओं में रुचि रखने वाला सुल्तान था। इसी विशेषता के कारण उसने तेरह सौ उनतीस तेरह सौ तीस में तांबे की सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन करने की योजना बनाई। बर्नी का विचार है कि खजाने की कमी को पूरा करने तथा शासन के खर्चों को चलाने के लिए उसने सांकेतिक मुद्रा को चलाया था, किंतु उसकी यह योजना भी सफल नहीं हो सकी क्योंकि सिक्कों की ढलाई में विशेष तकनीकी का प्रयोग नहीं किया गया। फलस्वरूप लोगों ने नकली सिक्के ढालने लगे और बाजार में नकली सिक्कों का प्रचलन बढ़ गया। प्रत्येक घर में टकसाल बन चुका था। ठीक है, तो ये उस समय टकसाल के नाम से प्रसिद्ध था। अगले बढ़ते हैं, ये भी योजना क्या रही, मोहम्मद बिन तुगलक की विफल रही। अब बात करते हैं विजयी योजनाएं। मोहम्मद तुगलक एक महत्वाकांक्षी शासक था। वह भारत में आसपास के देशों को जीतना चाहता था। सबसे पहले उसने राजनीतिक परिस्थितियां अनुकूल जाकर विजय की योजना बनाई। इसके लिए तीन हजार मतलब तीन लाख सत्तर हजार, ठीक है, तीन लाख सत्तर हजार सैनिकों की एक विशाल सेना का गठन किया और उसको एक वर्ष तक वेतन दिया। वेतन के अलावा काफ़ी धन समाज सामान, धन साज सामान और युद्ध सामग्री एकत्रित करने में खर्च किया। परंतु एक वर्ष पश्चात मध्य एशिया की स्थिति बिल्कुल बदल गई। ईरान और मिस्र के शासकों के साथ उसके संबंध कैसे हो गए, सुधर गए। अतः उसने अपना विचार बदल दिया और सेना भंग कर दी। एक वर्ष तक के व्यय से राजकोष को बड़ी हानि पहुंची और जब सेना भंग कर दी गई तो उसने देश में ही अपने लूटमार स्टार्ट कर दी, क्योंकि खजाना क्या हो चुका था, खाली हो चुका था। तो कहीं ना कहीं से तो भरना था। करों में वृद्धि की और इस वजह से जनता क्या हुई, असंतुष्ट हो गई। बात करते हैं मोहम्मद बिन तुगलक का चरित्र एवं मूल्यांकन के बारे में। तो चरित्र तथा कार्यों की दृष्टि से मोहम्मद तुगलक मध्यकालीन शासकों में सबसे अधिक विवादपूर्ण व्यक्ति माना जाता है। अपने चरित्र की क्रूरता, दुराग्रह और अपनी असफलता, असफल योजनाओं के कारण इतिहासकारों में उसके चरित्र उपलब्धियों के विषय में पर्याप्त मतभेद हैं। उसके चरित्र में इस असाधारण गुणों का प्राधान्य था।
उसने उच्च शिक्षा प्राप्त की थी। वह कविता करने तथा पढ़ने लिखने में रुचि रखता था। वह विद्वानों का यथोचित सम्मान करता था। वह शराब का सेवन नहीं करता था। उसका जीवन उच्च आदर्शों से युक्त था। वह एक कुशल सैनिक और योग्य सेनापति था। शासन कार्य करने में वह अत्यधिक परिश्रम करता था। उपर्युक्त विशेषताओं के बावजूद मोहम्मद तुगलक के दोहरे चरित्र, व्यवहार और कार्यों के विषय में इतिहासकारों के अत्यधिक मतभेद हैं। अधिकांश विद्वानों का यह मत है कि मोहम्मद तुगलक में धैर्य और व्यवहारिक योग्यता का अभाव था, क्योंकि धैर्य और व्यवहारिक योग्यता, अगर धैर्य होता तो हर चीज़ कुशल होती और सब मंगल होता। बात करते हैं उत्तेजनापूर्ण स्वभाव एवं दुराग्रह चरित्र के कारण वह अपनी योजनाओं को सफल नहीं बना सका। इस प्रकार के विरोध विरोध स्वभाव के कारण एलिफेंट्स ने मोहम्मद तुगलक के को क्या कहा है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि किसने मोहम्मद बिन तुगलक को पागल कहा है, तो किसने? एलिफेंट ने, ठीक है। एलिफेंट ने क्या कहा है? मोहम्मद बिन तुगलक को पागल कहा है। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा गया है। होने का संदेह किया है। कुछ इतिहासकारों ने उसे रक्त पिपासु, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पागल शासक किसे कहते हैं, रक्त पिपासु किसे कहते हैं, ये सब की सब मोहम्मद बिन तुगलक को ही कहा जाता है। उससे अधिक विवाद का विषय यह है कि मोहम्मद बिन तुगलक के चरित्र के विरोधी गुणों का मिश्रण तथा उसका अभाव नहीं। Doctor Ishwari Prasad, doctor K M Nizami, doctor Mehdi Hussain उसके चरित्र में विरोध गुणों के तर्क को स्वीकार नहीं करते। इसके विपरीत डॉक्टर आर सी मजूमदार का मत है, मोहम्मद तुगलक ना तो रक्त पिपासु दैत्य था और ना ही पागल, लेकिन उसने निसंदेह विरोधी गुणों का मिश्रण था। बात करें उपर्युक्त फलसर असफलताओं के होते हुए भी उसका, उसकी विद्वता, कल्पना शक्ति, धार्मिक सहिष्णुता और श्रेष्ठता को भुलाया नहीं जा सकता। डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद के शब्दों में मध्य युग में राजमुकुट धारण करने में निसंदेह मोहम्मद बिन तुगलक सबसे अधिक योग्य व्यक्ति था। मुस्लिम शासक की स्थापना के बाद दिल्ली के सिंहासन पर आसीन होने वाला शासकों में वह सबसे अधिक विद्वान और सांस्कृतिक शासक था। सर वेल वेल्जले हैक के अनुसार, सर वुल्जले हैक के अनुसार दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाले आधा असाधारण शासकों में वह एक था। इस प्रकार मोहम्मद तुगलक की श्रेष्ठता उसकी असफलता और सफलता और असफलताओं के कारण नहीं है, बल्कि विद्वान और चैत्य के कुछ विशेष गुण के कारण हो जाती। तो इस प्रकार से हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो था वो समाप्त तो होता है मोहम्मद बिन तुगलक से संबंधित। इसमें ऐसा कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं, क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक जो था एक कह सकते हैं विद्वान पढ़ा लिखा व्यक्ति था, पढ़ा लिखा शासक था। उसकी योजनाएं सबकी सब अच्छी थी, देश की अगले बढ़ाने के लिए थी, अपने राज्य को, अपने साम्राज्य को आगे बढ़ाने के लिए थी, मगर उसकी जनता ने और उसके कर्मचारियों ने उसके कठोर व्यवहार के ना होने के कारण, कोई कठोर व्यवहार होता तो कोई भी उसके प्रति हस्तक्षेप नहीं करता, मगर उसने कोई भी ऐसे कदम नहीं उठाए जो कि उसके सैनिक या प्रशासनिक जो था वो उसके साथ गद्दारी ना करते। तो इस प्रकार से उसकी कमियां रहीं, ठीक है, जो हमने यहाँ पर देखी, इसीलिए इसको रक्त पिपासु कहते हैं, पागल भी कहा जाता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन जाते हैं, ठीक है। तो मेरा मानना है कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। इसको टू की स्पीड में एक बार और देख लेना, पूरा की पूरा आपको कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहीं पर रहने हैं वीडियो के लिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर, सब्सक्राइब सब कुछ, ठीक है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।